हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Technical Maurya ji में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ vivo V17 device के अंदर आप Call Forwarding setting कैसे करेंगे। फ्रेंड्स, आप अपने vivo V17 phone में Call Forwarding setting कैसे करेंगे, ये सेटिंग मैं आपको अपने वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, Call Forwarding setting होता है कि आप अपने इनकमिंग कॉल को किसी दूसरे नंबर पर ट्रांसफ़र कर सकते हो, अपने कॉल को ड्राइवर्ट कर सकते हो। तो उसमें क्या होगा कि आपका जो इनकमिंग कॉल है किसी दूसरे नंबर पे आने लगेगा, आप वहां से कॉल को रिसीव करके बात कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपके फ़ोन में कोई प्रॉब्लम्स है या कोई दिक्कत है तो आप क्या करेंगे, उसको अपने का, अपने फ़ोन में Call Forwarding setting करेंगे और आपका जो इनकमिंग कॉल है वो किसी दूसरे नंबर पे आने लगेगा और आप वहां से बात कर सकते हो अपने फ़ोन को। कोई भी इनकमिंग कॉल्स आएगी तो आपके दूसरे नंबर पे आने लगेगी, आप वहां से कॉल रिसीव करके बात कर पाओगे। उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, आपको ना ही कोई परचेस करना है ना ही कोई रिचार्ज करना है। सिंपल आपको अपने फ़ोन में सेटिंग करना है और इसके बाद आपके इनकमिंग कॉल्स दूसरे नंबर पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। फ्रेंड्स, इसकी सेटिंग कैसे करना है यही मैं आपको अपने वीडियो में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, चलिए आपको सेट सेटिंग में चलता हूं और आपको बता देता हूं आपको अपने फ़ोन में Call Forwarding setting कैसे करना है। फ्रेंड्स, आपको फर्स्ट नंबर में अपने डायल पैड को क्लिक करना है जहां से आप फ़ोन लगाते हो। फ्रेंड्स, हम अपने डायल पैड को यहाँ पे क्लिक कर दिए हैं, आप देख रहे हैं हमारा डायल पैड यहाँ पे शो हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे सर्च के ऑप्शन के साथ में मिलता है थ्री डॉट का ऑप्शन, तो आपको उस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। आप जैसे सेटिंग पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको मिलेगा कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन, तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे सिम आ जाएगा, सिम वन सिम टू। तो आपको जिस सिम का कॉल फॉरवर्डिंग करना है आपको यहाँ पर उस सिम को सिलेक्ट कर लेना है। तो आप देख रहे हैं हमारे फ़ोन में दो सिम है, सिम वन सिम टू। तो हमें जिस सिम की जो कॉल फॉरवर्डिंग करनी होगी हम उस सिम को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे सिम वन को सिलेक्ट कर लेते हैं। आप जैसे हम यहाँ पे सिम वन को सिलेक्ट कर लिए हैं, आप देख रहे हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह ऑप्शन आ जाएंगे और आप देख रहे हैं यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन भी आ रहा है आपको यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है ये वाले ऑप्शन पे। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे आपको कुछ इस तरह सर्चिंग करने लगेगा और इसके बाद आपको थोड़ी सी वेट करना होगा और आपके जो फ़ोन का सेटिंग है वो धीरे धीरे यहाँ पे शो होने लगेगा। थोड़ा सा आपको वेट करना होगा दस पंद्रह सेकंड। आप देख रहे हैं हमारे फ़ोन का जो सेटिंग है कॉल फॉरवर्डिंग का वो धीरे धीरे यहाँ पे शो हो रहा है। तो आपको थोड़ी सी वेट कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे आपके फ़ोन में ऐसे सेटिंग यहाँ पे शो हो जाएगा। और आप देख रहे हैं हमारे फ़ोन में जो सेटिंग है यहाँ पे शो हो चुका है और आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर में मिलता है ऑलवेज फॉरवर्ड, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको नंबर एंटर करने को आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ से कोई भी नंबर, जिस नंबर को आपको कॉल फॉरवर्डिंग जिस नंबर पे आपको करना है उस नंबर को यहाँ पे यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जिस नंबर को आपको एंटर करना हो आप यहाँ से उस नंबर को एंटर कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन के सेव कॉन्टैक्ट में वो नंबर है तो आपको वहाँ से सेव कॉन्टैक्ट भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको लोगो आपको छोटा सा मिल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे आपके फ़ोन का जो सेव कॉन्टैक्ट है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो इस नंबर को आपको कॉल फॉरवर्डिंग करना है उस नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है आपको। तो हम देख रहे हैं आप यहाँ पे किसी एक नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं अपने नंबर को यहाँ पे एक नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए हैं और यहाँ पे आपको टर्न ऑन का ऑप्शन मिलता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे आपके फ़ोन में अपडेटिंग होने लगेगा, जो आपका सेटिंग है वो यहाँ पे नंबर फीड करने लगेगा। और आप देख रहे हैं हमारे फ़ोन में सिम वन फॉरवर्डिंग ऑल कॉल्स, मतलब यहाँ पे सेटिंग हो चुका है और हमारे फ़ोन में ये नंबर सेट हो चुका है। अब मेरे फ़ोन में जो भी इनकमिंग कॉल्स आएगा वो मेरे फ़ोन पे नहीं आएगा। अब मैं जो नंबर फीड किया हूँ उस नंबर पे मेरे इनकमिंग कॉल्स जाने लगेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह आप अपने फ़ोन में call forwarding setting कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।